मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ, उस काम में लगा हूँ मैं बड़ा जोर देकर बार बार रेपीटिशन करके ये नियम बताये गया, जो शाहिद बहुत महत्तु का है, इसलिए रेपीटिशन बहुत हुआ है, भोजन को बनाते समय, जो भी पात्र का इस्तेमाल आप करते हैं, वो खुला रहना चाहिए, भोजन को बनाते समय, जो भी आगे का नियम है कि भोजन को बनाते समय, पकाते समय, सूरी का प्रकाश या पवन का इस्पर्श होना बहुत जरूरी है, बनते हुए भोजन को, पकते हुए भोजन को, सूरी का प्रकाश या पवन का इस्पर्श, अब सूरी का प्रकाश आजकल हमारे घरों में चूले खतम तो खुले में अगर खाना बन रहा है तो सूरी का प्रकाश आएगा वो पक्की बात है। नहीं तो कवर्ड एरिया में बना रहे हैं तो खुला रखिए ताकि पवन जा सके उसमें हवा जा सके प्राण वायू जा सके। प्राण वायू माने ऑक्सीजन, ऑक्सीजन माने आग। सीधी सी बात आग है ऑक्सीजन तो बनते हुए खाने को आग की ही जरूरत है वो ऑक्सीजन से ही मिलती है। इसलिए जितना खुला रहेगा भगोना या कड़ाई उतनी जादा ऑक्सीजन उतनी जादा प्राण वायू जाएगी और भोजन जो पकेगा वो बहुत अच्छी स नीचे से आग लग नहीं है वो अगनी की है ऊपर से आग है ़ो ऑक्सीजन की है क्वो कम्प्लीट ता है क्योंकि कम्प्लीट उसका कुकि बन बनानी मैं उसमें से पवन बाहर तो आसकता है बाहर से अंगर ता chrom को कोई रaस्ता नहीं है इसलिए कुकर का खाना कुआलिटी में सबसे खराब हम लोगों ने इस पर कुछ काम किया, कुछ वेग्यानिकों के साथ मिलकर ये समझने के लिए कुकर में डाल बने, और भगोने में डाल बने, दोनों को टेस्ट किया, तो पता चला कि कुकर की डाले के जो mycronicrants हैं, कई और गारवं से एक तो कुकर मेंम बबन नहीं कई या परकाश नहीं किया, दूसरा कुकर जो है वह Навेनियुनियुन का है, —– क्या हुआ हुआ और मैं बार बार कह रहा हुएं — एसमेनियं का सबसे खराब मेटल है खाना बनाने के लिए और खाने के लिए Aluminium का invention हुआ, आविशकार हुआ, हवाई जाज बनाने के लिए, मिसाइल्स बनाने के लिए, चलगर यान बनाने के लिए, रॉकेट्स बनाने के लिए, क्योंकि इसको pressure परदाश्ट करने की ताकत बहुत है, Aluminium को, और हवाई जाज 35,000 फिट पर होता है, तो air pressure सबसे जादा ह अगर स्टील का हवाई जाज बनाएंगे तो फट जाएगा, प्लास्ट हो जाएगा, इसलिए Aluminium का बनाएगा, Aluminium हवाई जाज बनाने के लिए बहुत अच्छा metal है, विसाही बनाने के लिए अच्छा है, यान बनाने के लिए अच्छा है, यह खाना बनाने के लिए अच प्राजकर रखने में। रुजल एलॅमीनियूं के वरतन में ही खाना बनाते और खाते। क्यूं तो कहते हैं जी सस्टा हैं। उनको बागी मेटल्स बहुत नहें चाना हैं। बोब लाके खाते हैं और उसका अंतिया गुरिणाम्स हैं फ्रयत्र से वरतन बßen purity मरत है। इदर पैसे बचाये, उधर अपना जीवन करते हैं। और मैं आपको थोड़ा एक historical fact share करना चाहता हूं कि अलुमेनियम के बरतन भारत में खाने पीने के काम में कब से आये। अंग्रेजों की जब यहां सरकार चलती थे इस देश में, तो अंग्रेजों के देश में अलुमेनियम का अविश्का रगवा। 18th century, उसके बाद उनोंने हवाई जाच वगरा बनाया 1905 में। उस समय अंग्रेजों को किसी वेग्यानिस में बताया उनके देश के के यह खाने पीने के लिए बहुत खराब, बाकी के लिए अच्छा है। तो अंग्रेजों ने भारत के लिए कानून बना दिया। कि बारत की जेलों में जितने क्रांतिकारी बंद हैं सब को अलुमिनियम के बरतन में ही खाना दो। ताकि जल्दी मरे। हमारे जो क्रांतिवीर थे, अंग्रेजों के लिए वो सब आतंकवादी थे। अंग्रेजों के लिए वो सब खतरना प्रोग तो अंग्रेज चाहते थे जेल में बंद करके इनको मारा जाए। पता भी न चले और मर भी जाए। तो उनके लिए उन्होंने अलुमिनियम के बरतन लाए। पतावสे भारत की जेलों में कानून आ गया कि जेल का कैदी है, उसको अलुमिनियम के पात्र में हिपाणी मिलेगा। और आज तक वो कानून हमारी जेलों में चला आ रहा है। अंग्रेज तो चले में 1947 में लेकिन वो कानून अभी भी है अभी भी जेल में आप जाएंगे तो हमारे भाई बंदे जो कहदी बनके वहाँ हैं उनको अलमीनियम नहीं खाना है मेरे बहुत सारे दोस्त हैं जो जेल सुपरिंटेंडेंट हैं जेलर हैं मैं बहुत उनको बोलता हूं कि इसको बदल दो अंग्रेजों के जाने का नियम था आप तुम बदल दो तो वो कहते हैं यह हम नहीं बदल सकते यह संसत बदलेगी तो संसत में बैठे हुए लोगों को अब पताओ समझा तो अब समझाओं मैं क्यों समझाओं सुरिंटिंट किता जेलर के ता मैं क्यों बदल आप बताओं अ और फिर बदलो तो आप जो असे Всем से 그 भात बत्ला इंग्रेजों के दमाने में तो 17 शकॉर्ण को को बिन्ती है आपको विंती है कि आपके घर में कोई भी हल्यूपीनियों का बरतल तो कभी मतल रहेगे। कुकर तो जितना कम इस्तेमाल करें उतना अच्छा है। फिर आप कहेंगे कि उसमें समय कम लगता है। मैंने उसका भी Calculation किया Kapungar में बनाने में 10 मिनट लगता है और भगोने में दाल बनाईए तो उसमें पचीस मिनट लगता है अपस इतना ही अंदर है 15 मिनट आप बचाते हैं एक दिन War तो महिने का भिर साल का भिर सौ साल का Calculation मैंने किया तो जितना समय आप बचाते हैं उतना आपका होस्पिटल में चला जाता है जब आप जमा की मरीज हो जाते हैं या अस्थमा की मरीज हो जाते हैं या टीवी की मरीज हो जाते हैं और वो समय बचाया हुआ वहां जाता है पैसे के साथ समय तो जाता है या पैसा भी जाता है तो तो अल्टिमेटली ये कोई बेनेफिशियल नहीं आपके लिए कि आपने पंदर मिनेट बचा लिया, आप अपने घर के टाइम को थोड़ा मेनेज कर दीजे, जैसे दाल पकने को रख दिया, आप अचीस मिनेट लगना है, खुले बलतर में ये पका है, तब तक आप दूसरे क काम निप्टा दीजे, कोशिश कुछ इस तरह से करे, तो आप बोलेंगे सबसे अच्छे बरतन कौन से है, अलुम्यूनियम तो सबसे खराब है ये जान दीजे, फिर सबसे अच्छे जो बरतन भारत में वाने जाते हैं, उनमें है पीतल, सबसे अच्छा, भोजद बनाने के जातिया हैं, जिनको शाइच ठटेरे कहते हैं, वो लोग बनाते हैं, ठोक कर, बीट कर, तो कांसे के बरतन ले आइए, बहुत अच्छे हैं, पीतल के बरतन ले आइए, बहुत अच्छे हैं, और आपने थोड़ी देर पहले कहा, रही, रही हमेशा कांसे के बरतन में खाएं तो अमृत है, लोहे के बरतन में खाएंगे, तो वो लोहे ही चहसा है, हाँ, बहुत अच्छा सवाद, हरा कम होता है, जब दही खटा होता है, खटा दही कांसे के बरतन में डालने से पहले नमत, सुरी, गोड़ दिलाकर फिर आप खाएंगे, कभी भी भी धरानी हो, दही जैस के बरतन में सब्जी डालनी है, तो जितना जल्दी खा लेंगे, उतना अच्छा है, जितना जल्दी खा लेंगे, उसको स्टोर करके नहीं रखना, स्टोर करने के लिए जो बरतन है, वो पीतल वाले, और स्टोर करने के लिए इन दोनों से भी अच्छे कुछ बरतन है, पीत आखरी बात जो मैं कहने जा रहा हूं वो ये है कि इन सबको नहीं कर सकते तो मिट्टी के बत्र ले हिटे ची इप एड़श बिटी की हडी आती है मिट्टी का तवा आता है हांडी में दाल पकती है χांडी में सब जी भी प 60 है हडी में खिजुड़ी वी पर cama कुछ भी नだけ रहे चलेंगे वड़ाभर चलेइगी है जो दाल पके लिए उसका स्वाद इतना जबर्चस होगा कि आप उमिली चाट जाएंगे। आज हिंदुस्तार में मिट्टी की हांडी की बनी हुई दाल खाने के लिए फाइव स्टार होटल में चार सो रुपए लगते। कभी जैपूर जाएए तो जैपूर शहर से पहले एक चोखी ढानी करके रेस्टोरेंट बना है तो वहां लोग सिर्फ खाना खाने इसलिए जाते हैं कि बिट्टी की हांडी की दाल देता है और दाल तो थोड़ी ही देता है दूसरी बार ले लो तो चार सो रुपए ले देता अब मैंने एक दिन हिसाब लगा चार सो रुपए में तो दस हांडी घर में आती हैं लेकिन लोग ऐसे हैं कि चार सो रुपए की दाल खाने वहां जाते हैं लाइन लगा के घर में चार हांडी ले आएं और उसमें दाल पकाएं वो उनको रिखित लगता है तो मेरा तो आप और उस दूद का जब दही जमाते थे एक तम लाल सुरग दही होता था, उसका जब मक्कन निकालते थे, तो मक्कन भी उसका ऐसा ही होता था, और उसकी छाज पीते थे, वने लसी, और भी अद्बत होती थे, वो स्वाद हमने सब बोला दिया, मौडरनाईजेशन के चक्कर में, अमेरिका की और यूरोप की नकल करने के चक्कर में हम मिट्टी को भूल गए, कोकर ले आए, यूटेंसिल्स आगए, फ्यूचुरा आगया, भीए, आगया, महिंगे-महिंगे चीज़े, सस्ती चीज, क्वालिटी, अब मैं आपको और गहरी बात कहने जा रहा हूँ हो ये, कि मिट्टी के बरतनों में खाना बनाएं, और उसका उपयोग करें, उसमें स्टोरेज करना सबसे अच्छा है, डाल पकाई, अब आपको स्टोर करके रखनी है, मिट्टी के हाड़ी में रखनी है, भूल जाएं, दही बनाया, स्टोर करके र बनता है न मिट्टी से बनता है सिलीका सिलीका मने मिट्टी तो कांच का बलतन भी बिटी के अल्टर्ने चाहिक में चुल सकता लेगि थोड़ा महगा उससे भी सबकी मिट्टी और एक बात जाण लिजें मिट्टी का कि मां दुनिया के सारे माइक्रो नूट्रेंट्स मिट्टी से ही मिलते हैं, कैल्शियम आपको चाहिए, मिट्टी से मिलता है, सल्फर चाहिए, मिट्टी से मिलता है, जिंक चाहिए, मिट्टी से मिलता है, मैंगनीशियम चाहिए, मिट्टी से मिलता है, मैंगनीशियम चाहिए, मिट्टी से मिलता है, सारी दुनिया जहांगे micro nutrients मिट्टी से ही बिलते है क्योंकि मिट्टी सूरच की धूप में लाकों साल थकती है लाकों करोडों साल थकती है कई भार मुझे लगता है कि महादमा कुद्ध महावीर स्वामी ने जितनी तपस्या नहीं की है उससे ज़ादा मिट्टी ने तफस्या की लाफों करोड़ों साल से धूब सूरज की ले रही है रिसीव कर रही है तप रही है उसके तपने से उसमें जो quality अबलब हो रही है उसको हम भूल रहे हैं और छोड रहे हैं इस्किमाल नहीं कर रहे हैं हमारे घरों में आजकर मिट्टी के घड़े आना बंद हो गई, फ्रिज आ गया, रेफ्रिज्रेटर आ गया, मिट्टी के दीन आना बंद हो गई, चाहिना से बने हुए बल्म की जालर आ गई दिवाजी के, हम कहते हैं तो आपने आपको मॉडर्न है, लेकिन भूर्खों की श्रेडी में हम शामिल होते गया हैं, तो आप से मेरे एक छोटी सी गुजारिश है, पंजाब में अभी भी मिट्टी बहुत अच्छी है, और पंजाब में कुमार भी, मैं फोड़े दित पहले जलंदर गया था, जलंदर शहर में सड़क के किनारे बैटें गए दस बारे कुमारों से मैं मिला था, और उन से पूछता था, वही आपकी रोजी रोटी कैसे चलती, कहते तकलीफ में चलती है, क्यों, कहते हैं, गड़े बनाते हैं, पूरे बिक नहीं पाते हैं, हांडिया बनाते हैं, बिक नहीं पाते हैं, तो जिन्दकी चलती है, घिसट घिसट के चलती है, फिर मैं बोला, अगर आपका भीखने लगे तो उनका बहुत खुशी होगी। तो उनका कहना था कि हमारा बेचेगा कौन है। हमरे पास नो जाहिएरात करने का, इपोटिसमेट करने का फैसा नहीं है। मैंने का मैं करूगा आपका इपोटिसमें। फोगट में आपका ब्रेट इंबेस्टर बनोगा। तो मैं सारे देश में भूब भूब के लोगों से कहता हूं कि आज ही और ले दो अपने किसी कुमार को कि दो-चार हंडिया लेया, एक दो घड़े लेया, तवा, मिट्टी का मंगा लीजे। जो दो-चार चीजें आजाएं आपके घर में तो बहुत सुधार आजाएगा खाने में क्योंकि केल्शियम आइरन की डिफिशेंसी हमारे बोजन का खूब हो रही है। और आजकल उस डिफिशेंसी का दुश्परिणाम जानते हैं क्या है। हम सभी की माताएं और महने जब गर्भावस्था में जाती हैं तो बिना सीजर बच्चे आते ही नहीं इस दुनिया में वो केल्शियम की डिफिशेंसी का कार्णा है। आईलन की डिफिशेंसी का कार आईलन और केंशियन दो कोई कम होगा बॉडी में फ्लेक्सिमिलिटी होगी नहीं बच्छा तो सीधर करना ही पड़ेगा और जिनके बच्छे सीधर हो गए याद रखिएगा जिन्दगी भर उनको कोई भी दर्द से छुटकारा दिला नहीं सकत पीट का दर्द, पाउ का दर्द, गुटने का दर्द, होने ही वादा है। सीधर होने के बाद तो कोई भगवान भी आपका दर्द नहीं मिता सकता। जिन्दगी पर डॉक्तर कहेगा दवा खाते रो, दवा खाते रो, दर्द बटाते रो, या कम करते रो, पिर दवा बंद कि उससे हमारे शरीर के बोजन की गुर्वत्ता प्रभावित हुई है। तो इसको कुछ बैलन्स करना है तो मिट्टी ही कर सकते है। क्योंकि मिट्टी में भरपूर चर्चियम है, भरपूर आइलेन हैं, भरपूर फॉस्परस। मिट्टी में दाल पकाते ही, आप देखते हैं कैल्शों बढ़ जाएगा, टेस्ट उसका बता देखाऊ। फॉस्परस बढ़ जाएगा, टेस्ट बता देखाऊ। तो मेरा आपको फॉस्पुली ये रिक्वेस्ट है, जोर देकर मैं आपसे कह रहा हूँ, कि दोचार बरतन खरीद लीजे, वो कुमार की जिंदगी सुधर जाएगी, और आपका घर का बजट कम हो जाएगा, और आपके बोज़न की क्वालिटी अच्छी हो जाएगी, मैंने योगे-करोर पचास लाग जब अपदी जिंदगी आपकी मदद द से चलाएगे, तो आपको ही भगवान मानेगे, हैs बन्ता, आप जो है, मैं जलन्दर में देखा, बहुत अच्छा तबाह, काली मिट्टी का तबाह है, लाल MEट्टी का तबाह है, पीली मिट्टी का, तीन मौझे तो लगा कि कुमारों से बड़ा और साइंटिस्ट कोंक्ष देश जो ये micro calculation करके बैठेगें, ये मक्ई की रोटी के लिए अच्छा, ये बाज़री की रोटी के लिए अच्छा, ये गेव की रोटी के लिए अच्छा, ये जरूर है कि उनके पास डिगरी नहीं है, तो बहुत लोगों के पास नहीं, लेकिन नॉलेज तो है, तो वो नॉलेज जो उनके पास है, परंपरा से आया हुआ, उस नॉलेज का समाज के लिए सदुपयोग हो, मेरी एक इच्छा है, और करोड़ों लोगों को रोजगार मिले और आपका किचिन का थोड़ा रंग मैं आपको एक छोटी सी बात और शेयर करना चाहता हूँ, थोड़े दिन पहले मैं मद्रा से आथा, मद्रास में एक बहुत बड़ा ग्रूप है, टीवीएस, आप तर ना है, टीवीएस के बहुत साई की लाइज है, जैसे हीरो हंडा हमारे उत्तर भारत का वे से, रक्षन पारत का टीवीएस गूत है, शायद उनका टर्नोबर 2-5 लाग करोर का है, तो उनके घर के किसी सदस्तिन है, मेरी कोई सीडी सुनी, सीडी सुनके वो लेक्चर में आये, लेक्चर के बाद उन्होंने मुझे इंवाइट किया कि आप हमारे घर डिनर को आएंगी, परगा हू अब मैने उनके घर की मालिकिन जरुए है, य। धाईला करोर का एंपाइल आप समालती है, पत्टी पत्नी दोनों मिलके काम करते हैं, इतना बड़ा एंपाइल समालती है, मिट्टी की हांटी में दाल पकाने का समय कम मिलता है आपको, तो उनका जो उत्तर था वो देखके मै से दंग रहा, उनके कहा कि मिट्टर दीक्षे, दुनिया में हेल्थ से ज़्यादा महत्व कुछ नहीं होता, अगर हमारी हेल्थ हम मैंटेन नहीं कर सकते तो ये धाईला करोड कुछ काम का नहीं है, अगर हम मिमार पढ़ते हैं, डॉक्टरों के पास जाते हैं, इधर हजार करोड कमाते हैं, उजहर कमाते हैं, तो ये किसी काम का नहीं है, और अगर मिट्टी के परदनों का इस्तेवाद करके हमारी हेल्थ सुरक्षित है, और हमको सालों साल डॉक्टर के पास जाना नहीं कुड़ता, दवा खानी नहीं कुड़ती, तो इस ते अच्छा क्यास होता ह तो मैं निका, समय जाना लगता है, तो उन्हें निका, मैं मैंनेज करती हूं, उस समय को, इधर दाज चड़ा दिया, उधर ये चड़ा दिया, मुझे दूसरे काम है, five sign करनी है, ओर आदर कीसी को प्रेस इस करनी है, वो सम मैंनेज करती हूं तो management का ही सारा किस्सा है, तो पहाने माईदी हम छोड़ें कि इस में समय जाधा लगता है, कि इसमें ऐसा होता है, ये धुले में तकलीफ है, या इसमें कोई तकलीफ दुनिया में बड़ी नहीं है, आपके हेल्थ से जाना है। उस प्सभी हीुट के उप प्रतर लाइसा बहुत है है। इस हेलेखने मिट्टी के कुल्ठगालिय को प्रतर लागते हैं वह ईसका टेस्ट है। और रसुल्ला बनाते हैं, वो रसुल्ले का धूद मिट्टी की हाड़ी में उबालते हैं, तब चाके वो रसुल्ला इतना सफ्टी बन साए, वो कहते हैं कि अगर हम किसी दूसरे बरतन में धूद्ध उबालकर उसको फाड़ें, तो रसुल्ले इतुम्हें सफ्टनेस नहीं आ आते हैं और बगवान को अर्पा करते हैं, कभी आप पुरी जाहिए, जगनाथ पुरी, जगनाथ पुरी में बगवान करश्न का मंदिर है, वहां जो प्रसादम बनता है, भोग लगता है, वो मिट्टी की हाड़ी में लगता है, पहली बार जब मैं गया, तो वहां के लिए भवान को किसाद अर्पर करते हैं, कि मिट्टी पवित्र होती है, उससे ज़्यादा पवित्र तुरिया में कोई चीज है, तब मुझे स्ट्राइक किया, कि मुझसे ज़्यादा इंटेलीजेंट तो ये मंदिर का पुजारी है, जो ये मानकर काम कर रहा है, कि मिट्ट और फिर मुझे लगता है कि हमारे बुजरुगों की कहावत हम सिद्ध कर पाएंगे, मिट्टी से जुड़े रहो, तो वो तब ही संबब है, जब मिट्टी की हांडिया है, मिट्टी की कड़ाई है, मिट्टी के बरतन है आपके घर में, कोशिश करिए घड़ा तो आई वो कहेगा कि ये कहां से भगवान लोग चले आ रहे हैं मेरी मदद करने के लिए, और आपकी जीवन और आपकी जित्वगी, दोनों बदलेगी, और मैं आपको एक छोटी सी अपनी observation कहना चाता हूँ, जिनको भी diabetes है, जिनको भी arthritis है, जिनको भी blood pressure high है, जिनको भी blood pressure low है, ज जिनको भी cholesterol जादा है, जिनको भी triglycerides थी problem है, ये सब लोग कल से ही मिट्टी की अदाल खाना शुरू करें हाणी के, चावल खाना शुरू करें है, खेचवी, और तीन महीने के बाद आप आपका triglyceride कम हो रहा है, बिना medicine का है आपका diabetes, वाने sugar control हो रहा है, बिना medicine के आपक प्रश्न है तो आप जरूर करें, लोहे के बर्तद की बारे में ये कहा जाता है, कि लोहा जो wrought iron है, एक तो stillless steel है, ये अच्छा नहीं होता, wrought iron बहुत अच्छा, जो pure iron form में मिलता ना थोड़ा काला काला, वो लोहे के बर्तद, तो उस लोहे के बर्तद में आप सब्धिरा बना सकते हैं, डाल भी चाहें तो पका सकते हैं, लोहे की कड़ाई आप बादार में मिलती है आसानी से, वो कई गुझे अच्छी है प्रेशर को कर से, हाँ, काली हो जाती है तो उसका खरीका बताता हूं साफ करने का, लोहे की कड़ाई को साफ करने के पहले उसमें नीबू नीबू के चिलके से उसको अच्छे से घुमा दीजे और आपके घर में जो भी साफ करने के लिए है उसको रभ करके करती है नीबू इस्तेमाल करके सब फ्रियर करते हैं अच्छे से अच्छे सब्सक्राइब करते हैं इतना ज़रूर धिहान रखे कि यह जो आईरन है करई में रॉट आए है यह स्टेल से अच्छा है और कई गुना यह एल्यूमीजियू से ज़्यादा अच्छा है इस्टेल अच्छा है लेकिन सो सो फिफ्टी इस्टेल से अच्छा आए है क्या गते हैं सबसे अच्छ है निए अर्वेंकितों पाट करें दोने हैंशे हमेशा ही फिटते हैं फुश CYRA उसलिए के जाते हैं कि थोड़ा सफाई में नशाहएं और उसमें जादा घी भी नहीं चिपते, क्योंकि वो कलई करते ही थोड़ा stickness उसकी कम हो जाती है, तो वो घी जादा नहीं चिपता, तेल जादा नहीं चिपता, लेकिन कलई ना करें तो अच्छा ही है, कलई कर भी लेगे तो इतना खराब है. झाल झाल